इस वीडियो में हम कक्षा 10 के पंद्रहवें चैप्टर प्रायिकता इसके प्रश्नावली 15.1 करेंगे। अब देखो, ये जो प्रश्नावली काफ़ी बड़ी है, इसमें टोटल 25 प्रश्न हैं, लेकिन आधे प्रश्न हम इस वीडियो में करेंगे और आधे प्रश्न दूसरे वीडियो में करेंगे। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर ये इसका जो पहला पार्ट है, देखो, घटना ई की प्रायिकता प्लस घटना ई नहीं की प्रायिकता क्या होती है, ये वन होती है। यानी किसी भी चीज़ के होने की प्रायिकता और उस चीज़ के नहीं होने की प्रायिकता दोनों को अगर हम प्लस करेंगे तो ये वन आएगा, क्योंकि इसमें तो सब कुछ ही कवर हो गया है। तो या तो कोई चीज़ होगी या नहीं होगी, तो ये वन इसका आंसर है। दूसरा, उस घटना की प्रायिकता जो घटित नहीं हो सकती है क्या है, यानी जो असंभव है, तो इसकी प्रायिकता ज़ीरो होती है और ऐसी घटना को असंभव घटना कहते हैं। तीसरा, उस घटना की प्रायिकता जिसका घटित होना निश्चित है एक होती है, तो ये निश्चित घटना कहलाती है। ऐसी ऐसी घटना निश्चित घटना कहलाती है। फोर्थ पार्ट है, किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग वन होता है। तो सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग वन होता है। जैसे मान लो एक सिक्का उछाला, उसमें हेड आने, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, तो अगर मैं इन दोनों की प्रायिकता को प्लस करूं तो वन होगा, इस तरह से। और पांचवा है, किसी घटना की प्रायिकता इससे बड़ी या उसके बराबर होती है तथा इससे छोटी और उसके बराबर होती है। देखो, या तो ज़ीरो से बड़ी और उसके बराबर हो सकती है, या फिर और वहाँ से लेके वन तक होती है, वन से छोटी या उसके बराबर। तो यानी इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, किसी भी घटना की प्रायिकता ये। तो ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित प्रयोगों में से किन किन प्रयोगों के परिणाम संप्रायिक हैं, स्पष्ट कीजिए। संप्रायिक का मतलब होता है कि जो परिणाम आ रहे हैं उन सभी की बराबर संभावना हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एक सिक्का उछालते हैं तो उसमें हेड आएगा या टेल आएगा, तो आप जानते हैं कि इन दोनों के आने की बराबर संभावना है। या जैसे हम एक पासे को लुढ़काते हैं तो उसमें one two three four five six हर एक के आने की बराबर संभावना है। लेकिन अब मान लो कि एक किलोमीटर दूर, एक किलोमीटर सौ मीटर दूर एक गड्ढा है, और उस गड्ढे में आपने एक बॉल डालनी है सौ मीटर दूर, तो इसमें जाने की संभावना कितनी? तो अब आपको पता है कि इसमें जाने की संभावना और नहीं जाने की संभावना दोनों अलग अलग हैं। जाने की संभावना संभावना बहुत कम है क्योंकि वो बहुत दूर है गड्ढा एक छोटा सा, और नहीं जाने की संभावना ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये समप्रायिक घटनाएँ नहीं होंगी, ठीक है। अब पहला ऑप्शन देखो, एक ड्राइवर कार चलाने का प्रयत्न करता है, कार चलना प्रारंभ हो जाती है या कार चलना प्रारंभ नहीं होती है। तो अगर कार ठीक ठाक है, नई कार है, तो ये तो पक्की बात है कि सौ में से या तो सौ बल्कि हज़ार में से हज़ार बार वो या हज़ार में से नौ सौ निन्यानवे बार वो कार चल जाएगी, शुरू हो जाएगी। तो और बहुत कम चांस ऐसे होंगे कि वो कार स्टार्ट नहीं होगी, और एकदम खटारा गाड़ी है जो कि बड़ी प्रॉब्लम कर रहा है तो वो हो सकता है स्टार्ट कम हो। तो यहाँ पर कार का चलना और कार का नहीं चलना दोनों सांप्रायिक घटना नहीं है, क्योंकि इनके बराबर संभावना नहीं है। यहाँ पर अगर कार ठीक ठाक है तो कार के चलने की ज़्यादा संभावना है, बराबर नहीं है, ठीक है। एक खिलाड़ी बास्केटबॉल को बास्केट में डालने का प्रयत्न करती है तो बास्केट डाल पाती है बॉल या नहीं डाल पाती है। अब डिपेंड करता है कि खिलाड़ी अच्छा है या बेकार है। मान लो कि खिलाड़ी बहुत अच्छा है, उसका निशाना बहुत परफेक्ट है, तो डालने की उम्मीद ज़्यादा है, तो ये भी नहीं है सांप्रायिक घटना। अब एक सत्य असत्य प्रश्न का अनुमान लगाया जाता है, उत्तर सही होगा या गलत होगा। अब यहाँ पर मान लो कि आपको क्वेश्चन नहीं आता है, तो ये तो फिफ्टी फिफ्टी चांस है, बिल्कुल ये है, ये एकदम ये जिसे कहते हैं ना फिफ्टी फिफ्टी चांस होना कि यार ये हो भी सकता नहीं भी हो सकता, मैं श्योर नहीं हूँ, तो यहाँ पे बिल्कुल बराबर है। तो ये है अनुमान लगा जाए, उसको आंसर पता नहीं है तो वो उसमें तुक्का लगा रहा है अनुमान, तो आपको पता है कि बराबर चांसेस होंगे, या तो होगा या नहीं होगा, या तो सत्य होगा या असत्य होगा, इसलिए ये सांप्रायिक घटना है। एक बच्चे का जन्म होता है, एक लड़का एक लड़की, क्या है मतलब? मतलब ये सांप्रायिक घटना है तो बिल्कुल लड़का होने की भी उतनी संभावना होती है जितनी कि लड़की होने की संभावना होती है, इसलिए यह घटना भी सांप्रायिक घटना है। ओके, फुटबॉल के एक खेल को प्रारंभ करते समय निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी, इसके लिए सिक्का उछालना एक न्याय संगत विधि क्यों माना जाता है? तो जैसे हम टॉस करते हैं ना, तो टॉस करना बिल्कुल एक न्याय संगत क्यों है, बिल्कुल फेयर हम जिसे कहते हैं कि हाँ भाई कोई भेदभाव नहीं है, एकदम फेयर है टॉस करना। ऐसा क्यों माना जाता है? क्योंकि हम ये मानते हैं कि भाई जो सिक्का हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें जो हेड आएगा और जो टेल आएगा, इसके आने की बराबर संभावना है, इसलिए न्याय संगत है। तो यानी जब हम सिक जब सिक्के को उछाला जाता है तो चित और पट आने का, यानी हेड और टेल आने के जो परिणाम है, ये समप्रायिक यानी समसंभावी भी कहते हैं, यानी इक्वली लाइकली, यानी बराबर संभावना है हेड और टेल आने की, और इसीलिए किसी सिक्के का उछालना एकदम न्याय संगत विधि माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी घटना किसी, कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो हम ये लिखेंगे कि चूंकि जो प्रायिकता होती है वो ज़ीरो से लेके वन के बीच में होती है, इसीलिए ए और सी और डी संभव हैं। जो बी है ये नहीं, प्रायिकता नहीं हो सकती है, माइनस वन पॉइंट फाइव है ना, प्रायिकता नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये ज़ीरो से कम है, इन प्रायिकता को इसके बीच में होना चाहिए, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, यानी ये प्रायिकता संभव नहीं है। आप अगर ये सोच रहे हैं पंद्रह परसेंट कैसे, देखो पंद्रह परसेंट का मतलब होता है पंद्रह बटे सौ, यानी ज़ीरो पॉइंट वन फाइव, और बिल्कुल ज़ीरो पॉइंट वन फाइव आप देख सकते हैं, वो तो ज़ीरो और वन के बीच में होता ही है, ये भी ज़ीरो और वन के बीच में होता है, है ना, और ये भी ज़ीरो एंड वन के बीच में होता है। यही है जो ज़ीरो और वन के बीच में नहीं है, और इसीलिए ये जो आ, संख्या है ये किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। यदि किसी घटना के होने की प्रायिकता ये है तो नहीं होने की प्रायिकता क्या होगी, ये क्वेश्चन है। तो हम जानते हैं कि घटना के होने की जो प्रायिकता है और घटना के नहीं होने की प्रायिकता, तो उसको हम ई पे बार लगा देते हैं, ये वन होता है, ठीक है ना। आप चाहो तो इसको ई नहीं लिख दो, तो इसीलिए जो ई नहीं है यानी नहीं होने की प्रायिकता, ये वन माइनस होने की प्रायिकता हो जाएगी, और इस तरह से ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव माइनस कर देंगे क्योंकि ये दिया है क्वेश्चन में, और आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव। एक थैले में केवल नींबू की महक वाली गोलियां हैं। मालिनी बैग में बिना झांके एक गोली निकालती है, तो क्या प्रायिकता है कि निकाली गई गोली संतरे की महक वाली हो या नींबू के महक वाली हो? तो आप भी समझ गए होंगे कि भाई बैग में जब केवल नींबू वाली गोलियां हैं तो नींबू की ही निकलेगी, चाहे वो सौ बार निकाले या हज़ार बार निकाले। तो यानी इसकी जो प्रायिकता है वो ज़ीरो हो जाएगी और इसकी प्रायिकता वन हो जाएगी। तो थोड़ा सा डिटेल में लिखते हैं। तो यहाँ पर चूंकि बैग में, थैले में केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, इसीलिए संतरे की महक वाली गोली निकलना असंभव है, इसलिए इसकी प्रायिकता शून्य है, क्योंकि एक असंभव घटना है। और दूसरा हम ये लिखेंगे कि नींबू की गोली का निकलना एक निश्चित घटना है, क्योंकि एक निश्चित घटना है तो इसीलिए इसकी प्रायिकता एक होगी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों के एक समूह में दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन न होने की प्रायिकता यह है, तो क्या प्रायिकता है कि इन दोनों का जन्मदिन एक ही दिन हो? तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि जो ई है एक घटना है, और वो घटना है कि विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन होना, एक ही दिन होना, ठीक है ना। और हमें इसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है कि दोनों का जन्मदिन एक ही दिन, इसकी प्रायिकता क्या है। दिया क्या है, दिया है कि उनके जन्मदिन एक ही दिन नहीं होने की प्रायिकता है 0.992। अब हम ये जानते हैं कि किसी घटना के होने और नहीं होने की प्रायिकता को अगर हम प्लस करते हैं तो वन आता है, तो इसीलिए ये हो जाएगा वन माइनस नहीं और ये आ जाएगा one minus zero point nine nine two और इस प्रकार से आंसर आ जाएगा zero point zero zero eight. Okay, question number आठ है, एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं तो और एक गेंदें यादृच्छिक रूप से यानी बिना देखे बैग से निकाली जाती है, तो क्या प्रायिकता है कि गेंद लाल हो और लाल नहीं हो? तो देखो, तो इस क्वेश्चन को अगर हम केवल लिखने के वे में करें, यानी हमें देखो हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है लाल गेंद का लाल होना, तो इसके लिए लाल गेंदों की संख्या ऊपर आएगी और कुल गेंदों की संख्या नीचे। प्लीज़ राइटिंग माइंड मत करना। और इस प्रकार से ये आंसर आ जाएगा, लाल गेंदें तीन है, कुल गेंदें आठ है, तीन बटे आठ। लेकिन इसको हम थोड़ा विस्तृत रूप से लिख सकते हैं एक अच्छे तरीके से। हम लिखते हैं, देखो एक तो ये तरीका है लिखने का, लेकिन इसको एक दूसरे तरह से मैं लिखना चाहता हूँ। देखो हम लिखेंगे कुल गेंदों की संख्या, तो जो कुल होता है इसको हम एन एस नाम दे देते हैं, और ये है तीन प्लस पाँच यानी आठ। लाल गेंदों की संख्या, लाल को मैं आर नाम देता हूँ और ये तीन है, ठीक है। और फिर हमें ये देखना है कि लाल गेंदें नहीं हो, चलो बाद में कर लेंगे। अब हमें प्रायिकता निकालनी है लाल गेंद की, कि लाल गेंद आ जाए, तो इसकी प्रायिकता होगी लाल गेंदों की संख्या ऊपर बटे सभी गेंदों की संख्या, और इस तरह से तीन बटे आठ आंसर आ जाएगा, ठीक है। सेकेंड पार्ट में है कि हमें जो प्रायिकता है वो है कि हमें आर नहीं चाहिए, तो इसमें हम ऐसी गेंदें लेंगे जो आर नहीं हो, रेड नहीं हो, और नीचे तो सभी गेंदें आएंगी। तो कितनी गेंदें लाल नहीं है? तो पाँच गेंदें लाल नहीं हैं, तो ये पाँच बटे आठ आ जाएगा और इस प्रकार से ये, ये मतलब आंसर आ गया है। लेकिन इस पार्ट को आप फिर दूसरे तरह से कर सकते हैं। कैसे? जो सेकंड पार्ट है, देखो किसी भी घटना के होने की प्रायिकता और नहीं होने की प्रायिकता वन होती है। तो अगर हमें नहीं होने की प्रायिकता निकालनी है तो वन में से माइनस कर देंगे घटना के होने की प्रायिकता, और इस प्रकार से वन में से माइनस होगा तीन बटे आठ और यह आ जाएगा आंसर पाँच बटे आठ। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं ना। ये तीन बटे आठ कैसे आया? क्योंकि ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक डिब्बे में पांच लाल कंचे, आठ सफ़ेद कंचे और छः चार हरे कंचे हैं। एक निकाला जाता है कंचा, क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल है, सफ़ेद है, हरा नहीं है? तो सबसे पहले कुल कंचों की संख्या, इसको हम एन एस करके लिखते हैं, ठीक है। तो ये है पाँच प्लस आठ प्लस चार, तो हो जाएगा आठ पाँच तेरह चार सत्रह। अब हमें निकालना है प्रायिकता कि निकाला गया कंचा लाल हो। तो ये होगा कि लाल कंचों की संख्या बटे सभी कंचों की संख्या। लाल कंचों की संख्या कितनी है? पाँच है और सभी सत्रह, तो ये हमारा आंसर आ गया है। आप चाहे तो डिटेल में लिख सकते हो ऊपर लाल कंचों की संख्या बटे सभी कंचों की संख्या, लेकिन ऐसा भी आप लिख सकते हैं। सेकंड है, हमें प्रायिकता निकालनी है सफ़ेद की। तो जब सफ़ेद कंचे निकालने की हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है तो सफ़ेद कंचों की संख्या हम ऊपर लिखेंगे और नीचे सभी संख्यों कंचों की संख्या आ जाएगी और इस प्रकार से ये आएगा आठ बटे सत्रह। ये हमारा आंसर है। तीसरा, हरा नहीं, यानी हमें प्रायिकता निकालनी है हरा नहीं इसकी। तो इसका, इसको करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि हम वन में से माइनस करें प्रायिकता हरे कंचे की, ठीक है ना, कि हरा कंचा निकले उसकी क्या प्रायिकता है, वन में से उसको माइनस कर दो तो हरा नहीं निकल जाएगा। आपको याद होगा कि पीछे काफ़ी क्वेश्चंस में हमने ये ये किया है कि नहीं होने की प्रायिकता के लिए क्या करते हैं, वन माइनस होने की प्रायिकता निकाल देते हैं। तो ये हो जाएगा हरा कंचा, यानी हरे कंचों की संख्या ऊपर आएगी बटे सभी कंचों की संख्या नीचे आएगी, और इस प्रकार से हरे कंचे तो चार हैं, चार बटे सत्रह, और ये आ जाएगा तेरह बटे सत्रह। और या फिर हम कैसे निकाल सकते हैं कि तो इस केस में हम ऐसी गेंदों की संख्या को ऊपर लिखते हैं जो हरी नहीं है। तो हरी कौन कौन सी नहीं है, पाँच और आठ, क्योंकि पाँच तो लाल हैं, आठ सफ़ेद हैं, तो ये दोनों ही हरी नहीं हैं, बटे सत्रह, और ये सॉल्व करेंगे तो ये तेरह बटे सत्रह ही आ जाएगा। तो ये दोनों तरीके से आप इसको कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, एक पिगी बैंक में पचास पैसों के सौ सिक्के हैं। तो पहले मैं लिख देता हूँ, ठीक है, पचास पैसों के सौ सिक्के हैं, एक रुपये के पचास सिक्के हैं, दो रुपये के बीस सिक्के हैं। और पाँच रुपये के दस सिक्के हैं। अच्छा, तो कुल सिक्कों की संख्या लिख देते हैं, ठीक है, कुल सिक्कों की संख्या एन एस, एस में सभी आ जाते हैं, ten hundred plus fifty plus twenty plus ten, और ये हो गया एक सौ अस्सी। ओके, तो अब हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है कि सिक्का पचास पैसे का होगा, तो हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है पचास पैसे के सिक्के के होने की। तो यानी हमें पचास पैसों के जो सिक्के हैं उनकी संख्या ऊपर लिखनी है और सभी सिक्कों की संख्या नीचे लिखनी है, और ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन वन एटी, और ये आंसर आ जाएगा two upon five upon nine. ठीक है, ये आंसर आ गया है। सेकंड, पाँच रुपये का नहीं होगा, अब ये नहीं होगा ध्यान रखना, तो पाँच रुपये का नहीं होगा, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, दो तरीके हैं, या तो ऐसे सिक्कों की संख्या ऊपर लिखो जो पाँच रुपये के नहीं हैं, और नीचे सभी सिक्कों की संख्या आएगी। तो ऐसे कितने सिक्के जो पाँच रुपये के नहीं हैं? ये है, ये है और ये है, और नीचे सभी सिक्कों की संख्या, और ये आ जाएगा one seventy upon one eighty, यानी सत्रह बटे अट्ठारह। क्लियर है? लेकिन इसको करने का दूसरा भी तरीका है, तो वो क्या है? तो जैसे मैंने आपको कहा है पिछले कई क्वेश्चंस में हमने किया कि पाँच रुपये का नहीं के लिए क्या करते हैं, वन माइनस पाँच रुपये का सिक्का है। तो इसकी प्रायिकता कैसे ज्ञात करें? तो इसमें जैसे हमने पचास पैसे वाली प्रायिकता ज्ञात की थी ना, पाँच रुपये के लिए क्या करेंगे, पाँच रुपये कितने पाँच रुपये हैं ये ऊपर आएंगे और कुल सिक्कों की संख्या नीचे आएगी। तो ये है दस बटे एक सौ अस्सी और ये आ जाएगा सत्रह बटे अट्ठारह, यानी फिर से वही। ठीक है, तो ये आंसर है। आई होप आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एक एक्वेरियम है, जलजीव कुंड, इसमें कुछ नर मछलियां हैं, कुछ मादा मछलियां हैं। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं इनकी संख्या। तो यहाँ पे नर मछली, नर यानी मेल, इनकी संख्या है पाँच। आप चाहो तो पूरा लिख सकते हो नर मछली। तो नर मछलियों की संख्या है पाँच और मादा मछलियों की संख्या है आठ। अच्छा, तो हमें आ, फिर इसने क्या किया, एक दुकान से खरीदती है, तो दुकानदार क्या करता है कि आ, एक मछली उसको देने के लिए खरीदती निकालती है। तो दुकानदार एक टंकी में से एक मछली उसे देने के लिए निकालती है। क्या प्रायिकता है कि निकाली गई मछली नर है? तो नर होने की क्या प्रायिकता है? तो देखो, तो नर मछली होने की प्रायिकता के लिए हम क्या करेंगे, सीधी सी बात है कि नर मछलियों की संख्या ऊपर आएगी और सभी मछलियों की संख्या नीचे आएगी। तो नर मछली कितनी है? पाँच, और सभी मछली की मछलियाँ तेरह हैं, और ये हमारा आंसर आ गया है। ठीक है, संयोग के एक खेल में एक तीर को घुमाया जाता है इस तरह से, जो विश्राम में आने के बाद इन संख्याओं में किसी को भी संख्या को इंगित कर सकता है, या आप देख सकते हैं इस तरह से।
ओके, और हमें यह इसकी प्रायिकता ज्ञात करनी कि आठ को इंगित करेगा। तो सबसे पहले सभी संख्याओं की जो संख्या है वो क्या है, ये आठ है, यानी जितनी भी हमारी यहाँ पे संख्याएं लिखी हैं ये टोटल आठ है। अब पहला वाला आठ को इंगित करेगा, तो यहाँ पर आठ को करेगा तो सिंपल सी बात यह है कि प्रायिकता आठ ये हो जाएगा कि आठ कितनी बार है और सभी जो संख्याएं हैं वो कितनी हैं। आठ कितनी बार है यहाँ पे बताओ, तो वो एक बार है और सभी संख्याएं कितनी बार हैं, आठ हैं। सभी संख्या आठ है ना टोटल। तो इस तरीके से आंसर आ चुका है। सेकंड, विषम संख्या को करेगा, तो विषम संख्याएं, तो सबसे पहले यानी हमें विषम संख्या को इंगित करेगा, तो इसके लिए कितनी विषम संख्याएं हैं ये ऊपर आएंगी और सभी संख्याएं नीचे आएंगी। तो विषम संख्याएं कितनी हैं, विषम संख्याएं टोटल चार हैं और टोटल संख्याएं आठ हैं, तो एक बटे दो। विषम संख्या कौन है, अगर मैं यहाँ पे लिखूं कि विषम संख्या है तो वो एक है, तीन है, पाँच है, सात है, इस तरह से है ना। फिर तीसरा है दो से बड़ी संख्या, तो उसकी प्रायिकता क्या होगी, दो से बड़ी। तो इसके लिए हम जो जो दो से बड़ी संख्याएं हैं वो वो ऊपर आएंगी और सभी संख्याओं की संख्या नीचे आएगी। तो दो से बड़ी कौन कौन सी हैं, तीन से ले लो, तीन यानी एक दो तीन चार पाँच छः, छः बटे आठ, ये आ जाएगा तीन बटे चार। और चौथा ऑप्शन है नौ से छोटी संख्याओं को इंगित करेगा, तो नौ से छोटी के लिए हम नौ से छोटी संख्याएं ऊपर हम लिखेंगे और सभी संख्या को नीचे लिखेंगे। तो नौ से छोटी कौन कौन सी संख्याएं यहाँ पर बताओ जरा। तो अब आप कहोगे कि सभी संख्याएं नौ से छोटी हैं, तो बिल्कुल, यानी आठ की आठ संख्या नौ से छोटी हैं, अपॉन आठ, और ये वन आ गया है। ठीक है, तो आई होप ये समझ आ गया होगा आपको।